Hello everyone, so today we are going to start कि सुक्रोज कैसे फॉर्म होता है। This is an doubt of Anshika. So sucrose जो है C twelve H twenty two O eleven plus H two O add करते हैं। एच प्लस इन्वर्टेज के प्रेजेंस में जो है alpha D glucose plus beta D glucose form होता है। अब इन दोनों के बीच में लिंकेज कैसे फॉर्म होता है वो हम देखते हैं। सो, ये जो है अल्फ़ा डी ग्लूकोज है और ये आपका बीटा डी फ्रुक्टोज है। दोनों में से मैंने क्या निकाल दिया, पानी बाहर निकाल दिया, इसका एच और इसका जो है ओ एच, ये निकाल के मैंने क्या कर दिया, वाटर जो है बाहर निकाल दिया। और इन दोनों के बीच जो लिंकेज है, जो ग्रीन कलर का आपको दिख रहा होगा, इसे हम कहते हैं ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। कौन सा लिंकेज है ये आपका, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। यही अगर हम माल्टोज में देखते हैं, सो माल्टोज को अगर तुम एच टू ओ के प्रेजेंस में रखते हो तो आपको दो molecule of alpha D glucose plus alpha D glucose. आपका जो इसमें है ऊपर वाला हमने जो अभी देखा उसमें जो है alpha D glucose plus beta D glucose मिला था, इसमें जो है अल्फ़ा डी ग्लूकोज और अल्फ़ा डी ग्लूकोज दोनों ही अल्फ़ा अल्फ़ा मिलते हैं। अल्फ़ा माने क्या होता है, पॉजिटिव डेक्स्ट्रो रोटेटरी, मतलब ये पॉजिटिव साइड घुमा है इसका, ठीक है। अब जब हमने देखा तो हम वाटर कैसे रिमूव करेंगे, दोनों सेम है, तो हमने क्या कर दिया, इसका एच और इसका ओ एच, हमने वाटर ऐसे रिमूव किया है, वाटर को निकाल दिया, पानी है वाटर, एच टू यहाँ पे निकल गया है। देखो C H two O H and C H two O H, ठीक है, ये दोनों जो है ग्लूकोज अल्फा डी, और ये आपका देखो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है, ये आपका ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है, ये आपका ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है जो है कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर फोर के बीच में है। नेक्स्ट है फ्रुक्टोज का स्ट्रक्चर का डाउट। देखो फ्रुक्टोज का स्ट्रक्चर बहुत ईजी है, जैसे कि तुम देख रहे हो आपको ये बनाना पड़ेगा। ये जो है रिंग के नीचे आएगा, ठीक है, ऐसे लिखा है देखो ओ एच, ये जो है सेकेंड कार्बन है, ओ एच यहाँ पे है, फिर एच यहाँ पे, फिर ओ एच यहाँ पे, तो सारे नीचे है देखो। फिर देखो आपका नेक्स्ट इज जो, अ, रिंग के बाहर, जो ग्रीन कलर के रिंग के बाहर है वो सारे इस रिंग के ऊपर आएँगे, मैंने लिखा है देखो ऊपर, ठीक है, ऊपर आएँगे। For example C H two O H, फिर ओ एच ऊपर देखो ऊपर वाला ये ओ एच, फिर यहाँ पे ऊपर दोनों के ऊपर एच एच, ठीक है, तो like this it is forming. ये हम कहते हैं beta D fructose. Beta D fructose क्या है ट्रिक कि जो C H two O H है, ठीक है, वो नीचे होगा, और यहाँ पे देखो C H two O H ऊपर है, फर्स्ट, सॉरी सेकेंड कार्बन पे C H two O H जो है ऊपर होगा तो अल्फा होगा, अगर नीचे होगा तो बीटा होगा। अल्फा ऐसे भी आ सकते हो, अल्फा पहले आता है इसलिए वो ऊपर होगा, तो ये ऊपर है देखो, like that it is. So same यही है फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर।
देखो यहाँ पे लिखा है सिस आइसोमर। सिस आइसोमर क्या होता है, अगर मैं देखो आपको स्केल रख दूँ, इन दोनों को अलग कर दो, बीच में जो है स्केल रख दो, यहाँ पे दोनों साइड जो है एन एच थ्री यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी एन एच थ्री है। एज यू कैन सी दोनों साइड जो है सेम ग्रुप है। यही अगर मैं ट्रांस आइसोमर में रखूँ, मैंने अलग किया, देखो यहाँ पे जो है एन एच थ्री है और यहाँ पे सी एल है। अगर मैं स्केल रखने के बाद दोनों जो है अलग अलग, देखो यहाँ पे इस साइड देखो, यहाँ पे देखो स्केल पे एन एच थ्री यहाँ पे और यहाँ पे जो है सी एल है, दोनों साइड अलग अलग आ रहा है, तो उसे हम कहेंगे ट्रांस। जब दोनों साइड सेम होगा like N H three N H three, तो हम उसे कहेंगे सिस, और दोनों साइड जो है अलग अलग है एन एच थ्री और सी एल है, उसे हम कहेंगे trans. As you can see यहाँ पे जो है ये सिस आइसोमर है और ये जो है ट्रांस आइसोमर है। सिस आइसोमर में क्या होता है, दोनों साइड जो है सेम होता है। अब मैंने स्केल रखा है, एज यू कैन सी मैंने स्केल रखा है तो दोनों साइड जो है सेम आ रहा है। यही अगर मैंने स्केल को हटा यहाँ पे रख दिया तो देखो यहाँ पे जो एन एच थ्री है, यहाँ पे जो है सी है, दोनों साइड जो है अलग अलग आ रहे हैं, तो समझ गए ट्रांस। जब एक दोनों साइड जो है स्केल रखने के बाद सेम आता है तो उसे हम कहते हैं सिस, और दोनों साइड अगर अलग अलग आते हैं तो उसे हम कहते हैं ट्रांस। फॉर एग्जाम्पल एक और देख लो, यहाँ पे देखो आपको क्लियरली समझ आएगा। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ये जो मैंने बीच को अलग कर दिया, ये दोनों साइड में जो है एन एच थ्री और एन एच थ्री है, ठीक है। यही अगर मैंने इस पे रखा, देखो मैंने इसको हाइड किया तो यहाँ पे क्या आ रहा है, एन एच थ्री आ रहा है और सी एल आ रहा है। एन एच थ्री और सी एल अलग अलग है तो इसलिए ट्रांस है। और यहाँ पे देखो N H three N H three आ रहा है, सो ये क्या हो गया, सिस हो गया। सो यही है।